आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे संघ लोक सेवा आयोग UPSC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये आपके national defence academy means NDA 1 2023 और सीडीएस एग्जाम 1 2023 के लिए जारी की गई है, जिसमें हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में NDA 1 2023 के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। सीडीएस का जो वीडियो है वो इसका नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो फ्रेंड्स आपको अपलोड कर दिया जाएगा, आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं, उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो बात करते हैं यहाँ पर NDA 1 2023 के फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपको जो जानकारी है UPSC एग्जाम की जो की है NDA 1 और NA 1 exam 2023 का, ये जानकारी आपको जॉबरास्ता डॉट कॉम पर जाकर डिटेल्स चेक करने को मिल जाती हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड जो UPSC है उसने अप्लाई करने का जो तरीका है वो चेंज कर दिया है। अब आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर OTR के माध्यम से, मीन्स वन टाइम रजिस्ट्रेशन के माध्यम से। आपने अगर UPSC में OTR system fill किया हुआ है तो आप यहाँ पर जो आपका फॉर्म है वो डायरेक्टली आप फिल कर सकते हैं, नहीं किया है तो आपको OTR fill करना होता है। तो ये जानकारी क्या है और कैसे आपको अप्लाई करना है वो सारी जानकारी अब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स UPSC के फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको फ्रेंड्स UPSC का OTR का जो सिस्टम है ये आपको यहाँ पर कंप्लीट करना होगा। तो OTR का फॉर्म अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं इसका फ्रेंड डिटेल वीडियो हमने पहले ही आपको प्रोवाइड किया हुआ है। यहाँ पर मैं आपको शॉर्ट में जानकारी प्रोवाइड करूंगा कैसे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स ये जो डैशबोर्ड है ये आपको देखने को मिलेगा। अब इस डैशबोर्ड पर सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे चार स्टेप हैं। पहला है रजिस्ट्रेशन का, दूसरा है अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर हैं तो डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं, तीसरा है डाटा को वेरीफाई करने का, और उसके बाद आपका डैशबोर्ड होगा जिसपे फ्रेंड्स जो भी ऑनगोइंग वैकेंसीज होंगी वो आपको देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए यहाँ पर है लॉगिन सेक्शन। अब यहाँ पर या तो आप मेल आईडी, मोबाइल नंबर या फिर आपके पास OTR ID है उसके थ्रू आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, आपने OTR कभी भी अप्लाई नहीं किया है, उस कंडीशन में आपको यहाँ पर एक टैब मिलेगा न्यू रजिस्ट्रेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका देखिए OTR registration form start हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है। सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पर देंगे नाम। नाम फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना है दो बार। दो बार नाम एंटर करने के बाद आपको फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है आपके फुल नेम का। तो आपका फ्रेंड्स जो भी पूरा नाम है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो जेंडर है वो भी वेरीफाई करना है। आपको फ्रेंड्स आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको देना होगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोबारा से उसी ऑप्शन को यहाँ पर जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको आप फ्रेंड्स वेरीफाई कर देंगे।
इसके बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके फादर नेम का। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फादर नेम एंटर करना है और इसे फ्रेंड्स यहाँ पर आपको वेरीफाई करना है। आपका जो मदर नेम है वो आपको यहाँ पर देना होगा और ये बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ फिल करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है माइनॉरिटी स्टेटस का। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो करेंगे। आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको फिल करना है, आपकी active and valid mail ID आपको यहाँ पर देनी होगी। कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर और मेल आईडी है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। यहाँ पर है टेंथ का फ्रेंड्स, यहाँ पर जो रोल नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो टेंथ का रोल नंबर एंटर करने के बाद आप यहाँ पर कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन जो भी आपको यहाँ देखने को मिल रहा है इसमें से आप कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन ले सकते हैं और दो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देने हैं। इन दो क्वेश्चंस के फ्रेंड्स आपको, आपको यहाँ पर देने होंगे आंसर और ये देने के बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद इस डाटा को यहाँ से सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप इस कंडीशन में कोई भी अपडेट करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। अगर आप कोई भी अपडेट ना करना चाहें तो आप I agree यहाँ से डाटा को कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका आता है ओटीपी का। अब देखिए फ्रेंड्स आपका जो मोबाइल नंबर है और आपकी जो मेल आईडी है उस पर फ्रेंड्स एक ओटीपी जाएगी। वो ओटीपी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करनी है। दोनों ही कंडीशन में आपको फ्रेंड्स ओटीपी यहाँ पर देनी होगी। और अगर ये ओटीपी नहीं आती है तो आप रिसेंड मोबाइल ओटीपी या रिसेंड ईमेल ओटीपी कर सकते हैं। ओटीपी ओनली दो मिनट के लिए ही आपकी वैलिड रहेगी, तो इसलिए आपके पास ओटीपी आते ही आपको ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से वेरीफाई ओटीपी कर देना है। वेरीफाई ओटीपी एक बार जब आपके यहाँ पर हो जाएगी तो आपका जो ये ओटीआर है ये आपका कंप्लीट हो जाएगा यूपीएससी का। इसके बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, अब आपका जब ओटीआर कंप्लीट हो जाता है तो जो लॉगिन सेक्शन है यहाँ पर आप आएंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स अब तीन ऑप्शन है, या तो मेल आईडी या फ्रेंड्स आपका मोबाइल नंबर या फ्रेंड्स जो ओटीआर आईडी आपको मिली है, ये तीनों में से कोई भी एक ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट करेंगे, जैसे मेल आईडी आप यहाँ फिल करते हैं, उसके बाद आप गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आप यहाँ पर एंटर करेंगे और ओटीपी एंटर करने के बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आप अपने पोर्टल पर लॉगिन होंगे, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए आपको सबसे पहले न्यू पासवर्ड एक जनरेट करना होगा। न्यू पासवर्ड आप कैसा जनरेट करेंगे तो इसमें आपका upper case, lower case, numerical value और स्पेशल कैरेक्टर उस पासवर्ड में होने चाहिए। तो आप जैसे मान लीजिए अपर केस यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए उस पर टिक मिल जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड यहाँ पर यूज़ करते हैं, जैसे आपने lower case upper case use कर लिया, आपको इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपने स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर लिया और आपने नंबर्स यूज़ कर लिए, तो आप यहाँ पर देखेंगे सभी ऑप्शंस में आपको यहाँ पर टिक के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो जैसे ही फ्रेंड्स ये आपके टिक होंगे यहाँ पर सभी के सभी, उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, अब आपको जब आप अप्लाई कर लेते हैं इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर लेटेस्ट नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। जो भी आपकी यहाँ पर नोटिफिकेशन ऑनगोइंग है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर है देखिए अपडेट या एडिट ओटीआर आप यहाँ पर करना चाहें तो कर सकते हैं, और आप यहाँ पर पार्ट वन के लिए क्लिक करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट कर लेना है। इंस्ट्रक्शंस को रीड करने के बाद, पढ़ने के बाद आप यहाँ पर दिए गए यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले नेशनलिटी, आपका मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। आपकी फ्रेंड्स जो कम्युनिटी है जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए, ओबीसी है तो आप ओबीसी सेलेक्ट कर सकते हैं। ओबीसी में आपको ऑप्शन मिलेगा, अगर आप क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता। आप अगर ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप यहाँ नो करेंगे और आपके कम्युनिटी सर्टिफिकेट की जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी क्वालिफिकेशन का। क्वालिफिकेशन के फ्रेंड्स क्या क्या डिटेल्स हैं तो देखिए सबसे पहले है आपका पास होना ट्वेल्थ क्लास, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स आपके पास यहाँ पर नहीं है। अगर आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स है टेन प्लस टू में तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर अपेयरिंग है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो पास आउट कैंडिडेट और अपेयरिंग कैंडिडेट दोनों ही एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए। तो आपको बस फ्रेंड्स यहाँ पर उस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका एड्रेस, तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। Address line one, address line two, ये आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके स्टेट का या यूटी का, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना होगा। आपका पिन कोड क्या है ये आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपकी फ़ोटो आईडी का, तो आप यहाँ से कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट करें और उस फोटो आईडी का जो नंबर है वो आपको मेंशन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप प्रेफरेंस क्या देना चाहते हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले मान लीजिए आप यहाँ पर लेना चाहते हैं मान लीजिए नौसेना या फिर नेवी को, तो आप यहाँ पर एक नंबर देंगे, यहाँ पर दो नंबर देंगे। अब मान लीजिए आप एयरफोर्स को नहीं लेना चाहते हैं, उस कंडीशन में आप यहाँ पर ज़ीरो की एंट्री कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा आप किसको पहले प्रेफरेंस देना चाहते हैं। अगर ये प्रेफरेंस यहाँ पर सही नहीं होगी तो आप यहाँ पर जब नेक्स्ट करेंगे तो आपको शो करेगा कि ये प्रेफरेंस सही नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके पास जो है सर्टिफिकेट है सीपीएसएस का, तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। अगर आप कंसीडर करते हैं ग्राउंड ड्यूटी ऑफिसर के लिए वायुसेना में, तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। सैनिक मिलिट्री स्कूल या जेसीओ या एनसीओ में फ्रेंड्स आप यहाँ पे उसके विद्यार्थी हैं तो यस या नो कर सकते हैं और उसके बाद कंटिन्यू आप यहाँ से कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको मिलता है आपका फ्रेंड्स प्रीव्यू सेक्शन, तो प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर लें। कोई भी गलती किसी भी स्टेप में आपको लगती है आप उस जो है उसको सेक्शन को एडिट कर सकते हैं और इसके बाद आप इस कैप्चा कोड को डालकर यहाँ से एग्री कर सकते हैं अगर कोई भी गलती नहीं है।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है प्रिंट स्लिप का ऑप्शन, तो आप यहाँ से जो आपका प्रिंट आउट है स्लिप का वो फ्रेंड्स निकाल कर या सेव कर कर अपने पास ज़रूर रखें। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जब आपका पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगा आप दोबारा से लॉगिन करेंगे और अब आपको यहाँ पर पार्ट टू करना होगा। अगर देखिए फ्रेंड्स आपका पेमेंट लगता है तो आप किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से अपने पेमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं और उसके बाद आप upload photo, sign and photo ID वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है, जहां पर फ्रेंड्स आपको अब आपके फोटोग्राफ, सिग्नेचर और आपकी फोटो आईडी प्रूफ आपको अपलोड करना है। फोटो आईडी प्रूफ कौन सा होगा, जो कि अपने फर्स्ट पार्ट में जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर दिया होगा वो आप यहां पर अपलोड कर सकते हैं। कैसे रिसाइज करना है, मतलब जेपीजी फॉर्मेट में जो फोटो आप अपलोड करेंगे जिसका सैंपल आपको यहाँ पर दिया गया है, इसमें जो पिक्सल है वो आपको चेंज करने होंगे। पिक्सल कैसे चेंज करने हैं तो आपको इसके लिए देखिए गाइडलाइन दी गई है, एम एस पेंट का यूज़ करके आप यहाँ पर जो पिक्सल है वो सेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर ब्राउज पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो आपकी फाइल है उसको आप फ्रेंड्स सेलेक्ट कर लेंगे। आईडी प्रूफ को फ्रेंड्स पीडीएफ फॉर्मेट में आप यहाँ पर सेलेक्ट करके अपलोड पर क्लिक करेंगे। अपलोड होने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। कंटिन्यू करने के बाद देखिए फ्रेंड्स ये सेक्शन भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद है सेंटर सिलेक्शन, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एग्जाम सेंटर चूज करना है, आप अपना सेंटर कहाँ पर लेना चाहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स ये डिक्लेरेशन है, जिसके लिए फ्रेंड्स आपको I have read declaration पर क्लिक करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाता है। फॉर एप्लीकेशन स्टेटस आपको फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक करना होगा, या फ्रेंड्स आप लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए आपका पार्ट वन, पार्ट टू सब कंप्लीट हो गया है, स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद जो लास्ट स्टेप है वो है व्यू या प्रिंट एप्लीकेशन का, तो आप यहाँ से अपने एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो अपने पास सेव कर कर रख सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की UPSC NDA 1 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ।